Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. ठीक है ना, क्लियर है एकदम, ब्राइटनेस वगैरह प्रॉपर है बच्चों? हम्म। चलिए तो देखिए आज हमारे पास दो मेन टॉपिक हैं। पहला टॉपिक लिख लीजिए, सिद्ध करिए F equal to R by two. Okay, सिद्ध कीजिए F equals to R by two, मतलब क्या, ज्योमेट्रिकली ज्यामितीय रूप से आपको साबित करना है कि जो फोकल दूरी होती है वो वक्रता त्रिज्या का क्या होती है, आधा। बताया तो था ना मैंने, बताया था ना मैंने, और मैंने गंदी वाली डेफिनेशन भी बताई थी, बोला था ना फोकस दूरी क्या होती है, फोकस बिंदु क्या होता है, तो मैंने गंदी वाली डेफिनेशन बताई थी, ध्रुव एवं ध्रुव एवं वक्रता केंद्र का मध्य बिंदु, ध्रुव एवं वक्रता केंद्र का फोकस होता है। गंदी वाली परिभाषा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि फोकस की सही परिभाषा मैंने कल बताई थी। क्या बताई थी? मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर आके केंद्रित होती हैं या जिस बिंदु से होकर जाती हैं या जिस बिंदु से जाती हुई प्रतीत होती हैं, वह बिंदु क्या कहलाता है, फोकस बिंदु। कल ये सारी बातें बड़े अच्छे लेवल पे हुई थी। आइए आज हमको साबित करना है F equal to R by two. ठीक है ना, पहले तो मैंने सुना दिया कि ये होता है, अब आप पूछेंगे क्यों होता है, इसको साबित करके दिखाइए। तो F equal to R by two का डेरिवेशन हम यहाँ करने जा रहे हैं। डायग्राम देख लीजिए, अवतल है, कैसा है भैया? आप कहेंगे सर उत्तल के लिए बना सकते हैं क्या? जो मर्जी जिसके लिए बनाना हो बनाओ, रूल यही रहेंगे, चाहे अवतल के लिए बनाओ चाहे उत्तल के लिए बनाओ, प्रूफ का तरीका बिल्कुल यही है, मगर एग्जाम में लिख के नहीं आता है कि अवतल के लिए बनाओ या उत्तल के लिए बनाओ। फिर अवतल क्यों कर रहे हैं? इसलिए क्योंकि अवतल में जो प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक बनता है। क्या बनता है? आभासी नहीं बनता है। तो वास्तविक चीजों में हमको ज्यादा अच्छा समझ में आता है, इसलिए यहां पर हमने वास्तविक सिचुएशन ली है। बोलो समझ में आया? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो भैया सबसे पहले आपके सामने F equal to R by two के लिए एक किरण है, ये किरण ले लीजिए, ये किरण चली सटाक आगे गई, बोलो कहां से होके जाएगी? फोकस से। क्या होके जाएगी? फोकस से। होके जाएगी कि नहीं जाएगी? केंद्र से, केंद्र से दर्पण के किसी भी बिंदु को मिला दो तो वो क्या कहलाएगा? अभिलंब। क्या कहलाएगा बताओ, होता है कि नहीं होता? क्योंकि केंद्र से दर्पण को जाने वाला ये क्या है? अभिलंब है। ये भी क्या है? अभिलंब है। मतलब जो पीएफ आपको दिख रहा है, पीसी और बीसी, ये क्या है? वक्रता केंद्र से, जैसे ये सेंटर है, सेंटर से ये मिल गया और ये मिल गया, बोलो दोनों त्रिज्या है कि नहीं है? और त्रिज्या को वृत्त में क्या कहा जाता है? अभिलंब। क्या कहा जाता है? अभिलंब। आई बात समझ में ना? अभिलंब हो गया। मतलब चाहे, चाहे बात कर लो आप सीबी की चाहे आप बात कर लो किसकी, सी पी की, दोनों किसके बराबर हैं? आर के बराबर। तो एक कॉपी में लिख लो, यहाँ पे मैंने गलती से पी बी लिख दिया था। तो सी बी कह लो या सी पी कह लो या पी सी कह लो, सभी बराबर हैं आर के। हाँ या ना? आर मतलब वक्रता त्रिज्या, आर मतलब वक्रता त्रिज्या। ठीक है भाई, आ गया समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाओ भैया, सभी लोग जानते हो कि, सभी लोग क्या जानते हो कि एकांतर कोण बन रहा है। ये देखो, ये देखिए, ये कोण और ये कोण क्या बराबर होंगे कि नहीं होंगे? क्योंकि दो समानांतर रेखाओं के बीच में अगर एक रेखा काट जाए तो ये वाले कोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। समझ गए ना? यस। तो ये देखिए, ये वाला कोण और ये वाला कोण एकांतर कोण होगा। तो मैंने लिखा है angle A B C, A B C यानी थीटा ये वाला, हाँ या ना, और बराबर angle B C F, angle B C F मतलब कौन सा वाला? ये वाला। अच्छा, ये क्यों बराबर होंगे? क्योंकि आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, हाँ या ना? मतलब ये थीटा तो ये भी थीटा और ये भी, ये आपतन बड़ा बराबर परावर्तन से है और ये थीटा इसकी वजह से है, हाँ या ना? चलो भाई साहब, अब आपने एक थ्योरम पढ़ी होगी नाइन्थ क्लास में, बराबर कोणों के सामने की भुजाएँ क्या होती हैं? बराबर होती हैं। तो ये भी थीटा है, ये भी थीटा है, इस थीटा के सामने की भुजा क्या है? सी एफ। इस थीटा के सामने की भुजा क्या है? हाँ, इस थीटा की बोल रहा हूं, बी एफ। देखो बी से लेके एफ, हाँ या ना? तो इसके सामने की भुजा सी टू एफ है और इसके सामने की भुजा बी टू एफ है, मतलब B F equal to F C या सी एफ, जो भी लिखना हो लिख दो। बोलो हाँ हाँ। फिर से भैया दो त्रिभुज बन रहे हैं आपके पास में, एक त्रिभुज बन रहा है जिसमें दो कोण के साथ दो कोण बराबर हैं। जैसे ये मान लो ये आपके पास में ये कोण और ये कोण क्या है? बराबर हैं। तो बराबर कोणों के सामने की भुजाएँ भी क्या होती हैं? बराबर। तो ये लिखा बराबर कोण के सामने की भुजा, हाँ या ना? तो भैया बराबर कोण कौन कौन से हैं? ये वाला थीटा और ये वाला थीटा है कि नहीं है? हाँ या ना? अरे ये वाला भाई ये भी तो थीटा ही है, ये भी तो थीटा है ना, तो थीटा थीटा बराबर नहीं होंगे क्या? जब नाम ही थीटा है दोनों तो बराबर ही तो हैं। अब कहां से हो गए ये बता तो दिया मैं, क्योंकि भैया आपतन बराबर परावर्तन कोण, और ये वाला किससे हो गया? एकांतर कोण से हुआ। यस, चलो आगे। तो भैया आमने सामने की भुजा, एक भुजा कौन है बेटा? सी एफ, और एक भुजा कौन है? बी एफ, दोनों बराबर होंगे कि नहीं हुई? अब एक बहुत महत्वपूर्ण एजम्पशन मैंने पहले लेक्चर में बताया था कि ऑप्टिक्स जो होती है बड़े छोटे छोटे एंगल पे काम करती है, बहुत छोटी छोटी दूरियों पे काम करती है। आप इतना बड़ा दर्पण इस्तेमाल नहीं करते हैं, और दर्पण की प्रक्रिया जो होती है एक बिंदु में होती है। किसमें होती है? बिंदु में। तो जो बेटा ऐसा दर्पण, इतना बड़ा भी दर्पण है, तो उसका जो इफेक्टिव साइज है, एपर्चर जो होता है, ये एपर्चर एम से लेके एन, एम से लेके एन, इसको बोलते हैं द्वारक। क्या बोलते हैं? इतना बड़ा नहीं होता है जनरली तौर पे। द्वारक क्या होता है? बहुत छोटा होता है। छोटे दर्पण का द्वारक क्या होता है? छोटा। तो देखिए मैं क्या लिख रहा हूं, कंडीशन बना रहा हूं, यदि दर्पण का द्वारक बहुत छोटा है यदि दर्पण का द्वारक बहुत छोटा है, समझ गए ना? अगर दर्पण बहुत छोटे साइज़ का है, दर्पण का द्वारक बहुत क्या है, छोटा है, समझ गए ना? मतलब ये डायग्राम में आपको बहुत जूम करके दिखा रहा हूँ। कैसा दिखा रहा हूँ? जूम करके। ये डायग्राम बहुत छोटा होगा, मतलब ये प्रोसेस लगभग इतने में ही निपट रही होगी, ये प्रोसेस इतने में ही निपट रही होगी। आई बात समझ में कि नहीं आया? अब आओ जाओ देखो यहाँ, ये बेटा ये बी पॉइंट है, बोलो हाँ या ना? और ये पॉइंट क्या है? अगर डायरेक्टली बोलूं, दर्पण अगर बहुत छोटा होगा तो ये बी पॉइंट और ये पी पॉइंट एकदम पास पास में होंगे कि नहीं होंगे? होंगे कि नहीं होंगे? उस समय मैं बोलूं सी बी या उस समय बोलूं सी पी, दोनों बराबर होंगे कि नहीं होंगे? जब दोनों पास पास में हैं, जैसे ये मान लो ये है, तो क्या सी बी और क्या सी पी दोनों बराबर होंगे कि नहीं होंगे? होंगे कि नहीं होंगे? चलो वैसे तो वैसे भी त्रिज्या है, वो बराबर हैं, है ना। दूसरी चीज तुम ये देखो कि अपने पास जो है एफ बी, क्या है? एफ बी, तो क्या मैं एफ बी को एफ पी लिख सकता हूं उस समय कि नहीं लिख सकता? बोलो, क्या मैं एफ बी को एफ पी लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता? लिख सकता हूं ना, क्योंकि दर्पण क्या है, बहुत छोटा। अब तुम देखो लॉजिकल वाली बात, इसलिए पहले मैंने बता दिया सिंपल कंसेप्ट, अब लॉजिकल वाला कंसेप्ट देखो जो हर जगह लगाओगे। बी से लेकर के यहां पर परपेंडिकुलर डालो, बोलो हाँ, डाल दिया मुख अक्ष पे, इसका नाम क्या दे दिया? एम। क्या नाम दे दिया? एम। भैया ये बताओ इफेक्टिव गैप कितने का आया? एमपी का ही तो आया। जो गैप एक्चुअली मतलब जो परेशानी उत्पन्न कर रहा है बी और पी के बीच की दूरी में जो गैप बन रहा है वो कौन है? एमपी है कि नहीं है? अब ये बताओ अगर दर्पण बहुत छोटा होगा, बहुत पतले द्वारक का होगा, तो एम वाला पॉइंट पी वाले के ऊपर जाके सट जाएगा कि नहीं सट जाएगा? सट जाएगा ना, मतलब जो एम है वही पी है, जो एम है वही पी है। तो जहाँ पर हमारे पास एम आ रहा है वहाँ पर, सॉरी, जहाँ पर हमारे पास एम आ रहा है वहीं पर हम क्या पुट करेंगे? पी। क्लियर हुआ ना? बोलो आया समझ में ना? नहीं आया। ये बताओ भाई साहब, ये बी वाला पॉइंट है, बी वाला पॉइंट से परपेंडिकुलर डाला और ये दूरी बन गई, बोलो हाँ या ना? छोटे दर्पण के लिए ये दूरी ना के बराबर होगी कि बहुत बड़ी होगी? ना के बराबर। इस दूरी को कम करोगे तो ये बी से लेके पी के बीच की दूरी कम होती जाएगी कि नहीं होती जाएगी बताओ? मतलब ये जो एमपी अलग से दिख रहा था, अगर ये जीरो के बराबर हो जाएगा तो बी पॉइंट और पी पॉइंट लगभग एक दूसरे के ऊपर आ जाएँगे कि नहीं आएँगे? बोलो समझ में आया कि नहीं आया? और मैंने एक लाइन में कह दिया कि भैया दर्पण छोटा है तो ये वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट में अंतर करना सरल नहीं है। बोलो भैया क्लियर हुआ? मतलब ये वाला पॉइंट बी वाला पॉइंट क्या है? पी वाले पॉइंट के इक्विवेलेंट है, तुल्य है। समझ में आया कि नहीं आया? तो जो बी वाला पॉइंट है उसको पी वाला पॉइंट मानोगे, क्योंकि एम वाला बिंदु पी के ऊपर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एम वाला बिंदु पी के ऊपर। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एम वाला बिंदु पी के ऊपर आ जाएगा तो ये गैप खत्म हो जाएगा, ये गैप खत्म हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो इधर देखो, हाँ, अगर द्वारक बहुत छोटा है तो बिंदु बी इस तुल्य टू बिंदु पी, ये देखो हाँ है ना, बिंदु बी तुल्य टू बिंदु पी, चूँकि M is very close to P, क्योंकि M वाला बिंदु किसके ऊपर आ रहा है? P के ऊपर आता है। भैया जो BF है, ये BF है, बोलो हाँ, ये क्या है? BF। इसको क्या मान लेंगे अपन? PF, क्योंकि जो BF है वही क्या है? ऊपर से दूरी ये वाली इक्वल टू ये दूरी, हाँ या ना? BF equal to कितना? PF। अब आ जाओ डायग्राम में, क्या आप इसको PC ले सकते हो यहाँ से लेके यहाँ तक की टोटल दूरी को? PC को दो हिस्सों में तोड़ सकते हो, PC बराबर CF plus FP, हाँ या ना? PC equal to PF plus कितना? FC, P से लेके F और F से लेके C, हाँ या ना? PC बराबर PF plus FC, PC बराबर PF। ये बताओ FC अपन ने किसके इक्वल निकाला है? BF के इक्वल, हाँ या ना? FC बराबर कितना? BF, और B किसके पॉइंट के बराबर है? मतलब जो BF है ये B से लेके F तक की दूरी ये किसके इक्वल है? P से लेके F के, मतलब BF equal to कितना? PF, हाँ या ना? तो FC, PC, PC मतलब ध्रुव से लेकर के वक्रता केंद्र तक की दूरी बोलो कितनी है? R। कितनी है? R। समझ में आया? P से लेके C तक की दूरी कितनी है? R। अब अगर आप चिन्ह परिपाटी के नियमों का पालन करें, यहाँ पे चिन्ह परिपाटी क्या कहती है? ध्रुव से देखो किस तरफ चल रहे हो, किरण की दिशा में या किरण की विपरीत दिशा में। ये एक चीज और सुनो, तो अभी आप कहां चल रहे हो? पीछे। किरण आ रही है बाएं से दाएं, मगर आप चल रहे हो दाएं से बाएं, तो किरण की विपरीत दिशा में चली गई हर दूरी होती है ऋणात्मक, और किरण की दिशा में हर दूरी चली गई होती है धनात्मक। तो अभी आप देखो जो पीसी चल रहे हो वो बताओ प्लस are होगा कि माइनस are होगा? माइनस are. क्या होगा? माइनस are. क्या होगा? माइनस। पी से लेके सी पीछे तो चल रहे हैं भाई, किरण है बाएं से दाएं, आप चल रहे हो दाएं से बाएं, हाँ या ना? तो क्या होगा? माइनस are. तो यहां पे मैं क्या लगाऊं? माइनस are. क्या लगेगा? माइनस। समझ गए? P F plus P F बराबर कितना हो गया? टू पी एफ। क्या हो गया? Two P F. P से लेकर के एफ, दाएं या बाएं बताओ, आगे या पीछे चल रहे हो? पीछे मतलब नेगेटिव की पॉजिटिव? नेगेटिव। तो यहां भी क्या आएगा? Negative minus two F, minus से माइनस कैंसिल हो गया, यानी two F equal to R, मतलब F equal to R by two, अर्थात जो फोकस दूरी होती है वो वक्रता त्रिज्या का क्या होती है? आधा। बोलो आया समझ में? सटाक से नोट कर लो एक मिनट में जो बच गया हो। हाँ बेटा चलिए देखिए, तो पहला पार्ट खत्म हो गया है, है ना। अब दूसरा पार्ट आता है भाई साहब दर्पण सूत्र। तो दर्पण सूत्र के पहले मैं आपको देखो यहां पर मैंने चिन्ह परिपाटियों का इस्तेमाल आपको समझा दिया।
कि अगर आप आपतित प्रकाश किरण की दिशा में चलेंगे, चली गई हर दूरी धनात्मक, और आपतित प्रकाश किरण की दिशा के विपरीत चलेंगे तो चली गई हर दूरी ऋणात्मक। देसी शब्दों में कहा जाए, बाएँ से दाएँ चलने पर हर कुछ बाएँ से दाएँ, मतलब चित्र की भाषा में ये बाएँ हैं और ये दाएँ हैं। बाएँ से दाएँ चलने पर हर कुछ धनात्मक और दाएँ से बाएँ चलने पर हर कुछ ऋणात्मक। चलिए ये बात खत्म होती है। अगला आता है भैया दर्पण सूत्र। और चिन्ह परिपाटी में दो चीज और है, मुख्य अक्ष के ऊपर चली गई दूरी धनात्मक और मुख्य अक्ष के नीचे चली गई दूरी ऋणात्मक। हालाँकि उसकी अपन को कभी जरूरत अभी नहीं पड़ी है।
एक्स वाई वाला पूरा सिस्टम
हाँ बिल्कुल वही सिस्टम है। आइए अब, अब अगला है बेटा दर्पण सूत्र। लिखिए क्वेश्चन कॉपी में, दर्पण सूत्र किसे कहते हैं? दर्पण सूत्र किसे कहते हैं? लिखिए, दिए गए गोलीय दर्पण के लिए, दिए गए गोलीय दर्पण के लिए, दिए गए गोलीय दर्पण के लिए वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी, कल अभय ने बहुत अच्छा वीडियो दिया था, आप लोग देखिएगा, वो लेंस का है। किसका है? लेंस का। तो जब वो लेंस अब हम पढ़ेंगे तब वो सारे चमत्कार देखने को मिलेंगे। वापस दिए गए दर्पण के लिए वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी तथा दर्पण की फोकस दूरी में संबंध, तथा दर्पण की फोकस दूरी में संबंध दर्पण सूत्र कहलाता है। दर्पण सूत्र कहलाता है। ठीक है भैया, दर्पण सूत्र कहलाता है। हाँ भाई, क्या कहलाता है? दर्पण सूत्र। लिखो, सूत्र होता है one upon F equal to one upon U plus one upon V. यह सूत्र होता है one upon F equal to one upon U plus one upon V, one upon U plus one upon V, one upon F equal to one upon U plus one upon V. बता देता हूँ, जहाँ एफ क्या है? दर्पण की फोकस दूरी, यू क्या है? दर्पण की वस्तु से दूरी, दर्पण की मतलब पोल की वस्तु से दूरी। ये देखो भैया, यू पी से लेकर के वस्तु कहाँ रखी? बी पर। कहाँ रखी है? बी पर। तो ये दूरी क्या कहलाएगी लल्ला? यू. समझ में आया? दर्पण, वो ऊपर भी लिख दिया मैंने, ये ऊपर लिखा हुआ है। दर्पण के पोल की सारी दूरी पोल से लेना है, सारी दूरी किससे लेना है? यानी ध्रुव से। तो दर्पण के ध्रुव की ए वस्तु से दूरी कहलाएगी यू, प्रतिबिंब से दूरी क्या कहलाएगी? वी।
फोकस से दूरी क्या कहलाएगी? एफ़। क्या कहलाएगी? एफ़। फोकल दूरी, अरे पढ़े तो हो। हाँ, और सेंटर से दूरी क्या कहलाएगी? आर। क्या कहलाएगी? आर बोले तो टू एफ़, आर बोले तो टू एफ़। वक्रता त्रिज्या डबल होती है फोकल दूरी का। वी प्रतिबिंब से दूरी, वी क्या है? वस्तु से दूरी क्या है? यू। प्रतिबिंब से दूरी क्या है? समझ में आया नहीं आया? वस्तु से दूरी यू, प्रतिबिंब से दूरी वी, क्या यार क्लियर तो है? चलो आओ आगे आ जाओ। अब भैया चलिए बनाते हैं, ये सूत्र व्युत्पन्न करना है। देखो कैसे उत्पन्न करेंगे बेटा, इस तरफ आ जाओ। सूत्र व्युत्पन्न करना है, किस तरीके से व्युत्पन्न करेंगे देखो, बैठो। ये अपने पास में वस्तु है बेटा ए बी। देखो पहली चलने वाली किरण मुख्य अक्ष के समानांतर होने वाली किरण किससे होके आ रही है? फोकस से, हाँ या ना? दूसरा कल नियम पढ़ाया था कि जो किरणें वक्रता केंद्र से होके जाती हैं वापस उसी रास्ते में लौट जाती हैं और अब परिवर्तित होंगी। देखो दोनों चोंच यहाँ पे लड़ रही हैं, ये चोंच क्या है? ए, क्या है ये? तो लड़ेगी तो क्या बनेगा? ए डैश। और ये क्या है? तो ये क्या बनेगा? हाँ, वास्तविक एवं उल्टा और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बन के आपके लिए तैयार है। बोलो हाँ। चलिए अब भैया आपने पढ़ा होगा समरूप त्रिभुज, क्या पढ़ा होगा? हमने कल आपको धमकी दी थी कि इस चैप्टर में पूरी नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं की ट्रिग्नोमेट्री और रेखागणित पूरी इस्तेमाल होगी। समरूप त्रिभुज में एक प्रमेय आती थी, कोण कोण समरूपता। क्या आती थी? समरूपता। अगर किसी दिए गए त्रिभुज के दो कोण बराबर हैं तो वो त्रिभुज क्या होंगे? समरूप होंगे। और समरूप त्रिभुज की भुजाएँ क्या होती हैं? समानुपाती। क्या होती हैं? आइए देखते हैं, फोकस इधर। ये पहला आपके पास त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी, दिख गया? ये कोण कितने डिग्री? दूसरा त्रिभुज देखिए A dash B dash C, ये कितने डिग्री? ये भी 90 और ये भी। एक कोण पढ़े होगे जिसका नाम हो शीर्षाभिमुख कोण, पढ़े हो? ये देखो दोनों शीर्षाभिमुख है कि नहीं है? तो भैया दोनों कोण दो दो त्रिभुज के बराबर हो गए कि नहीं हो गए? हाँ या ना? तो भैया इनके अनुपातिकता लग जाएगी इनमें, है ना? हमारा परपेंडिकुलर आपका परपेंडिकुलर, हमारा बेस आपका बेस, परपेंडिकुलर अपॉन परपेंडिकुलर, लंब बटे लंब इक्वल टू आधार बटे आधार। हाँ देखो भैया बड़े त्रिभुज का लंब कितना है? छोटे का। बड़े त्रिभुज का आधार कितना है? छोटे का। नंबर संभाल के रख लो। आ गया समझ में ना? आ गया समझ में? क्या हुआ यार? अरे भैया बड़े त्रिभुज का लंब क्या है? ए बी। छोटे का क्या है? ए डैश बी डैश। हाँ या ना? बड़े त्रिभुज का आधार कितना है और इसका आधार कितना है? बस वही तो कर दिया भाई।
हाँ मतलब नाइन्थ क्लास में थ्योरम नहीं पढ़ी आपने। हाँ यस, ठीक है ना। दो त्रिभुज, दो त्रिभुज अगर, दो त्रिभुज अगर समरूप हों, कोण कोण समरूपता से, तो उनके भुजाएँ समान अनुपात में होती हैं। किस अनुपात में होती हैं? तो मेरी भुजा बटे तेरी भुजा बराबर मेरी भुजा बटे तेरी भुजा, समान अनुपात में है। अब अगले त्रिभुज पे आ जाओ भाई जल्दी से। अगला त्रिभुज देखो, M N F, M N F, दिखा कि नहीं दिखा? ये कोण कितने डिग्री और ये कोण कितने डिग्री? दूसरा देखो A dash B dash F, दिखा कि नहीं दिखा? ये छोटा वाला, इधर वाला A dash B dash F, ये कोण ये कोण बराबर है कि नहीं है? तो एंगल एंगल यानी कोण कोण समरूपता फिर से लग गई। तो भैया लंब बटे लंब बराबर आधार बटे आधार, बोलो उसका एम एन का लंब क्या है? एम एन, इसका क्या है? उसका आधार क्या है? N F, N F, N F, हाँ या ना? और आधार क्या है? बी डैश एफ, हाँ या ना? अब भैया मुझे ये बताओ, हाँ एम एन, क्या एम एन इसके बराबर दिख रहा कि नहीं दिख रहा? चतुर्भुज बन रहा ना, मतलब एम एन किसके बराबर है? ए बी, किसके बराबर है? ए बी। एम एन की जगह क्या पुट कर दिया और नीचे क्या ए डैश, और इधर पे एन एफ, हाँ एन एफ, एन पॉइंट द्वारक छोटा है अगर, तो एन पॉइंट किसके क्लोज होता है? किसके क्लोज होता है? तो जो एन एफ है वही क्या है? एन एफ की जगह क्या पुट कर दिया? हम पी इसलिए बनाते हैं क्योंकि हमको सारी दूरियाँ कहाँ से लेनी है? पी से। कहाँ से लेनी है? तो इसलिए एन को रख के क्या करेंगे, सबको पी में बदल दो। बोलो समझ में आया? ये हो गया भैया पी एफ, हो गया पी एफ, पी एफ हो गया। हाँ तो ये हो गया अपने पास में कितना, एन एफ की जगह क्या हो गया पी एफ, और नीचे क्या B dash F, B dash F. दोनों समीकरण को जी भर के देखो आँखों से, क्या इनके बाएँ पक्ष बराबर हैं? तो क्या दाएँ पक्ष बराबर होंगे? तो इसका दायां पक्ष है B C upon B dash C और इसका दायां पक्ष है P F upon B dash F, हाँ या ना? दोनों को पलट लो, दोनों को क्या करो, नहीं भी पलटोगे तो भी हल होगा, पलट दोगे तो भी हल होगा। तो मैंने पलट दिया, मैंने कर दिया B dash C upon B C equal to B dash F upon P F. यहां लिख रहा हूं पलटने पर B dash C upon B C equal to B dash F upon कितना, पी एफ, हाँ या ना? चलो बी डैश सी ध्यान से देखो, बी डैश सी कहाँ है? बी डैश सी ये है बी डैश सी, हाँ या ना? बी डैश सी, क्या मैं इसको P C minus P B dash लिख सकता हूं? देखो अच्छे से, P C minus P B dash, अगर पी सी में से पी बी डैश यहां तक को माइनस कर दोगे तो वही तो बचेगा, P C minus P B dash, हाँ या ना? चलो ये हो गया बी डैश सी अपॉन में बी सी, कहां है बी सी? ये है, बोलो बी सी क्या होगा, P B minus पी सी, बिल्कुल सही, P B minus P C. अच्छा बी डैश एफ कहां बैठा है? ये है बी डैश एफ। क्या इसको मैं P B dash minus P F लिख सकता हूं? तो इसको मैंने लिख दिया पी बी डैश माइनस कितना? पी एफ। अच्छा लास्ट में क्या बचा बेटा? पी एफ। क्या है? पी एफ। पी एफ का मतलब पी एफ ही है, हाँ या ना? पी एफ का मतलब पी एफ। चलो अब मेरे साथ वैल्यू पुट करो, पी से लेके सी, वो देखो कुंटे पे लिख रखी है मैंने वैल्यू, पी से लेके सी मतलब वक्रता त्रिज्या, हाँ या ना? हाँ, किस तरफ जाना पड़ रहा, दाएं या बाएं? हाँ बाएं, मतलब पीछे। तो बताओ कितना होगा, माइनस आर की प्लस आर? माइनस आर, और आर क्या होता है? टू एफ। क्या होता है? टू एफ। तो पी सी की जगह माइनस टू एफ रखूं कि ना रखूं? ये माइनस ये वाला लगाया। पी बी डैश देखो जल्दी से क्या है, पी बी डैश we, प्रतिबिंब की दूरी है या नहीं है? प्लस वी की माइनस we? Minus we. बोलो ना बैठे हुए शांत। पी बी डैश की वैल्यू क्या है? माइनस वी. पी बी कितना है Nakul? PB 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 PB, हाँ गलत, माइनस यू. क्या होगा? माइनस यू. पीबी क्या है? ये देखो पी से लेकर के बी क्या है? यू बैठा है, माइनस यू, हाँ या ना? चलो ला पी सी कितना है? P C minus R, minus R मतलब माइनस टू एफ, हाँ या ना? बराबर पी बी डैश कितना है? P B dash, P B dash, P B dash minus का वी. पी एफ कितना है? एफ की माइनस एफ, हाँ तो माइनस ये वाला और एक और माइनस एफ, और ये भी कितना? माइनस एफ, हाँ या ना? हालांकि ये मैंने लिख दिया था, देख लो भैया, वो लिखा हुआ है minus two F minus minus V minus U minus minus two F और minus V minus F upon minus F, एक बार मैंने बता दिया। चलो मल्टीप्लाई करो, minus two F minus minus, तो वी आगे लिख दूं चलेगा, और माइनस का टू एफ, ये माइनस माइनस टू एफ आगे आ गया, और यू कहां चला गया? पीछे। हाँ वी माइनस माइनस कितना? एफ माइनस वी अपॉन में कितना? माइनस एफ, हाँ या ना? चलो माइनस एफ का मल्टीप्लाई कर दो यहाँ, क्रॉस मल्टीप्लाई थ्री गुणा माइनस एफ गुणे वी, बोलो कितना हो गया? माइनस एफ वी, ये कितना हो गया? Two F square. चलो इसका मल्टीप्लाई करते हैं आराम आराम से, टू एफ माइनस यू और ब्रैकेट में F minus V minus F V plus two F square बराबर टू एफ गुणे टू एफ कितना? टू एफ गुणे वी कितना? यू गुणे एफ कितना? और प्लस कितना? टू एफ स्क्वायर से टू एफ स्क्वायर क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? इसको यहां लेकर के आओ, माइनस एफ वी है, माइनस टू एफ वी है, इस तरफ आएगा प्लस टू एफ वी हो जाएगा, और एक माइनस और दो प्लस क्या बचा? एक प्लस एफ वी, हाँ या ना? और यू एफ को इधर लेकर के आओ, क्या बचा? प्लस यू एफ बराबर कितना? इसको अच्छे से लिखो भैया, इसको अपन लिखते हैं, इसको अपन लिखते हैं एफ वी plus U F बराबर यू वी. बोलिए हाँ या ना? क्लियर हो गया? अब क्या करिए, दोनों में यू वी एफ का भाग दे दीजिए दोनों तरफ। किसका भाग? यू वी एफ का भाग। चाहे तो कॉमन लेके भी कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, मगर मैं बेस्ट तरीका आपको बता रहा हूं। क्या करो, यू वी एफ का भाग दे दो दोनों तरफ। दोनों तरफ भाग देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो F V plus U F upon कितना, U V F equal to U V upon U V F. U V से यू वी, इसको बांट दो, बंटवारा कर दो। F V upon U V F plus U F upon U V F equal to one upon F. V F से वी एफ क्या हो गया, यू एफ से यू एफ क्या हो गया, क्या बचा, one upon one upon V equal to one upon, क्या यही दर्पण सूत्र है? नोट कर लीजिए, one upon U plus one upon F equal to one upon V, यही दर्पण सूत्र है। डन।